पाकिस्तान क्रिकेट बोट के अध्यक्ष नजम सेथी ने BCCI के सामने एक बड़ी शर्त रग दी है One Day World Cup को लेकर नजम सेथी ने BCCI सचीव जहशा के सामने ऐसी डिमान रखी है कि आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे नजम सेथी ने कहा है कि इस साल One Day World Cup में अपनी टीम भीजने से पहले ICC और BCCI सचीव जहशा से लिखित रूप में गैरंटी लेना चुहाते हैं कि भारत 2025 में होने वाली Champions Trophy में भागिदारी करेगा नजम सेथी का ये बयान एक बार फिर चर्चाओ का विशे बना हुआ है नजम सेथी ने कहा है कि जब तक ICC और BCCI लिखित गैरंटी नहीं देते तब तक पाकिस्तान भारत में One Day World Cup का कोई मैच नहीं खेलेगा इस साल One Day World Cup 2023 का आयोजन 5 अक्टूबर से भारत में होने जा रहा है और वही Champions Trophy 2025 का आयोजन पाकिस्तान में होने जा रहा है भारत का कहना है कि पाकिस्तान की मेजबानी में एश्या कप नहीं खेलेगा और भारत ने वहाँ टीम भेजने से मना कर दिया है अब PCB अध्यक्ष नजम सेठी ने कहा है कि 2025 में टीम इंडिया अगर चैंपियन्स ट्रोफी खेलने के लिए पाकिस्तान आएगी तभी पाकिस्तान 2023 का One Day World Cup खेलने भारत जाएगा वैसे PCCI ने पाकिस्तान मैचों के लिए एहमदाबाद, चिन्नेई, बैंगलॉर और कोलकाता के मैदानों को चुना है हम आपको ये भी बता दें कि जहशा की अध्यक्षता में SC ने अगामी 2023 एश्या कप के लिए हाइब्रिड मॉडल की पुष्टी नहीं की है हाइब्रिड मॉडल के अंतरगत भारत अपने मैच UAE में खेलेगा जबकि बाकी मैचों की मेजबानी पाकिस्तान करेगा सूत्रों की माने तो नजम सेठी आठ मैई को दुबई के लिए रवाना होने वाले हैं, जहाँ वो SEC और ICC अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे हालकि पाकिस्तान ये भी चाहता है कि एशिया कप लाहौर और दुबई में हूँ, वैसे भी सबको पता है कि पाकिस्तान और भारत के राजनेतिक रिष्टे काफी समय से ठीक नहीं चल रहे हैं, जिसके चलते इन दोनों देशों के बीच क्रिकेट भी नहीं खेली जा रही ह ये दोनों देश सिर्फ ICC इवेंड में ही आमने सामने होते हैं, लेकिन जब से 2023 एशिया कप और 2025 चैंपियन्स ट्रॉफी की मेजबानी पाकिस्तान को दी गई है, तब से ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है अब ये देखना वाकई दिल्चस्प होगा कि भारत पाकिस्तान में खेलने जाता है या नहीं, फिलहाल भारत का पडोसी देश पाकिस्तान को दौरा करना मुश्किल ही नहीं, बिल्कुल नामुम्किन सा लग रहा है टीम यूज नेशन